Good morning all of you, all about exam YouTube channel में आप सबों का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में जो बात करने वाले हैं सीटेट की जो एग्ज़ाम डेट, नया एग्ज़ाम डेट आने वाला है उसके बारे में। चूँकि आप सब जानते हैं अभी तक सीटेट का ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई नया एग्ज़ाम डेट नहीं जारी किया गया है, लेकिन हमारे जो M H R D ministry है, रमेश पोखरियाल निशंक जी जो M H R D minister हैं, उनके द्वारा लगातार एक कुछ कहा जा रहा है और साथ ही जो ट्वीट उनके द्वारा लेटेस्ट किया गया है और सूत्रों के मुताबिक क्या पता लग रहा है, इन तमाम बातों को हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि इससे आपका एग्ज़ाम कब होगा इससे क्लियरिफाई हो जाता है। तो आइए इस वीडियो में हम लोग उससे देखने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चूँकि हम सब जानते हैं कि हमारा जो सीटेट का एग्ज़ाम है पाँच जुलाई को होना प्रस्तावित था, लेकिन इसे कैंसिल कर दिया गया और ये कैंसिल सीबीएसई और जो हमारे एमएचआरडी मिनिस्ट्री है उसके द्वारा किया गया। लेकिन कल कल के दिन ही, कल शाम को ही एमएचआरडी मिनिस्ट्री के तरफ से रमेश पोखरियाल निशंक जी ने अपने ट्विटर हैंडल पे एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने बताया कि जैसे ही अभी जो हम लोग एग्ज़ाम डेट पाँच को था उसे कैंसिल किया, वो प्रतिकूल परिस्थिति थी, लेकिन जैसे ही अनुकूल परिस्थिति आता है छात्रों के लिए तो एग्ज़ाम डेट को जल्द ही जारी किया जाएगा। साथ ही जो उन्होंने सबसे महत्वपूर्ण बताया कि जो आपका एग्ज़ाम डेट है वो आपके एग्ज़ाम से एग्ज़ाम डेट जो आपका घोषित किया जाएगा उस एग्ज़ाम डेट से एक मंथ पहले आपको बता दिया जाएगा कि आपका एग्ज़ाम इस डेट पे होगा। तो ये आप सबों के लिए बहुत ही बड़ी खबर है। साथ ही जो हम बता दें आपको, नीट और जेई के जो एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, एग्ज़ाम होने जा रहे हैं, अगर ये एग्ज़ाम सक्सेस होता है तो आपका एग्ज़ाम अगस्त के मंथ में पंद्रह से बीस अगस्त के बीच में आपका एग्ज़ाम ज़रूर कराया जाएगा, ये सूत्रों के मुताबिक भी पता लग रहा है। साथ ही इसके भी लिए एडमिट कार्ड आपको पंद्रह जुलाई के बाद जारी किया जाएगा। और जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आने वाला है सीबीएसई, अभी सीबीएसई भी लगातार इस पर बातें कर रहा है और सीबीएसई लगातार जारी कर रहा है नोटिस टेंथ और ट्वेल्थ को लेकर, साथ ही सीटेट को भी लेकर। तो जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन फाइनली आता है तो हम आपको उसके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अभी जो आपका फाइनल है डिसीजन कि आपका जो एग्ज़ाम है अगस्त के मंथ में होगा और जो एमएचआरडी मिनिस्टर ने कहा है कि आपका एक मंथ पहले सूचित कर दिया जाएगा आपको एग्ज़ाम से पहले, एग्ज़ाम से पहले एक मंथ, एक एग्ज़ाम से एक मंथ पहले सूचित करने से आपको परिपक्व समय भी मिल जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा है कि सीटेट का एग्ज़ाम बहुत ही जल्द आपको बताया जाएगा सभी चीज़ को, नोटिस को। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, इसलिए हमने वीडियो में बताया। तो आज इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कोई नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।